नमस्कार दोस्तों, एक्री हिंदुस्तान चनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है, जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि दिन प्रति दिन हमारी जो भूमी है, इसमें जल इस्तर नीचे चला जा रहा है, क्योंकि हम पानी को उस तरीके से उपियोग में नहीं ला रहे हैं, और ऐसे ही पानी को खुला चोड़ दे रहा है, पानी बिना वजह के बहर आया है, इदर उदर जा रहा है, ठीक है, लेकिन हम उसका सदुपियोग नहीं कर रहे हैं, तो इस वजह से हमारा जल इस्तर नीचे चला जा रहा है, जो कि किसानों के लिए एक बड़ी समस्या क रूप में उभर कर सामने आई है, तो दोस्तों इस समस्या को दूर करने के लिए बहुत सारे अनुदान और बहुत सारे स्कीम चलाई जा रही है, जिन्में से जो सबसे जादा प्रमूख है वो स्कीम है, प्रधान मंतरी कृशी सीचाइय योजना, तो दोस्तों इस इस जो आपका drip irrigation है और sprinkler irrigation है उसमें तो दोस्तों आप इस scheme का फायदा उठा सकते हैं आप अपने जो नजदी की आपका block है वहाँ पर जाईए संपर करिए अगर वहाँ पर कोई क्रिसी अधिकारी है तो उससे आप सारी जानकारी ले सकते हैं फिलाल इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो sprinkler irrigation होता है वो काम कैसे करता है और उसके जो पार्ट है वो कौन-कौन से पार्ट है तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और हमारे इस्टाग्राम पेज को भी फालो कर लेगी तो चलिए चलते हैं तो दोस्तों अब हम आ गए हैं जहां पर हमारा बोरिंग हुआ है और इस बोर में तीन हास पावर का समर्शिवल फिट है इसी से हम पानी को लिफ्ट कराएंगे और जो यहां पर पूरा सिस्टम इसका बना ह हुआ है यहां पर आप देख सकते हैं यह जो टी पाइप है यह ऐसे बैक आप के रूप में लगा गया है कि माल लिजे कभी हमारा जो इस प्रिंकलर इरिगेशन वाला जो नौजल बगएरा है वो सब खराब हो गया तो इसको हम यूज कर सकते हैं अजे सर्फिस मेथड इरि प्रिंड कर देए और यह रहा गेट वाल इसके रहा हम पानी को आन अफ कर सकते हैं इधर उदर ले जाना है तो उसको हम यूज कर सकते हैं यह वाला जो पोर्टन है इसको बोलते है चेक वाल जब कभी पाइप में पूरा एर भर जाता है तो उसको रिमॉफ करने के निए य में जो प्रेसर रखते हैं वो लगबग डेड़ से साढ़े चार केजी पर सिंटिमीटर इस्पायर के हिसाब से ही रखते हैं यह इसका प्रेसर हो गया तभी वो जो इस प्रिंकलर में पानी जो है वो बढ़िया से फबारे के रूप में निकलेगा अब आपको हम ले चलेंगे तो चलिए आईए तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मटर के फिल्ट पर जिसमें हमने स्प्रिंकलर इरिगेशन को अपलाई किया उसके सारे अप्रेटर्स को लगा हुआ है तो आप यहां पर देख सकते हैं यह जो सब लाइन आई हुई है यह हमारी सब लाइन गई हुई सब लाइन जुड़ी हुई है वहां से लेकर पहला नोजल आया है इसके बीच में टोटल आठ मीटर की दूरी है लगबग आठ से दस मीटर रख सकते हैं यह नोजल के द्वारा जितना दूर तक पानी जा सकता है तो बारे के रूब में आपको चेक कर लेना है वैसे आठ से दस मीटर की ही जगए क्योंकि यह जो घूमेगा नोजल तो उतनी ही दूरी को कभर करेगा पानी के लिए यहां पर आप देख सकते हैं यह वाला जो हुमारी दूसरी लाइन आई हुई है यहां से आई हुई है इसके और उसके इन दोनों के बीच में लगबग 10 मीटर या आ यह सब लाइन तो गए है और यहां पर हमारा जो दूसरा नोजल है पहले नोजल और दूसरी नोजल के बीच में भी लगबग 8-10 मीटर की ही दूरी को मेंटेन करके रखेंगे क्योंकि एक नोजल के दौरा लगबग उतनी ही दूरी को यह कभर कर पाएगा पानी के दौरा फबारे के रूप में जो निकलता है तो इस इतनी दूरी पर अगर हम मेंटेन करके रखते तो आसानी से सिचाई हो सकती है जैसे आप यहां पर जमीन देख सकते हैं बिल्कुल नम है क्योंकि इसी के दौरा अभी सिचाई हुई थी और अभी रोक कर रखा है ताकि वीडियो पानी की तो बहुत अच्छी बचत होगी क्योंकि जो इस प्रिंकलर इरिगेशन होता है उसमें लगबग हम 50% तक पानी को बचत कर सकते हैं दूसरी चीज अगर हम देखें लेबर चार्ज में जो मेहनत लगता है या मजदूरी लगता है क्योंकि जब सर्फेस इरिगेशन क वारा हम सिचाई करेंगे तो काफी लोगों के आवसकता पड़ती है पहले तो नाली के द् prost抵 जाता है कैना भीछ पूड गया उधर के तरफ चला गया टीक है तो में खींद काने में जो पानी का लास होता है उसकी बचत हो गई, दूसरी चीज सिचाई करने के लिए हमें दो-तीन लेबर की जरूरत पड़ेगी, ठीक है क्योंकि वो पानी को काटना पड़ता है, दूसरे क्यारी से तीसरे क्यारी में जाना पड़ता है, तो इन सब चीजों को भी हम बचत कर सकेंगे, क्योंकि अगर मज जो जाना या जो भी करना आप अपना काम करिए, और यह सिचाई आपका होता रहेगा, ठीक है, और दोस्तों इस से अगर स्प्रिंकलर मेथट का हम यूज कर रहे हैं, तो इल्ड भी हमारी इंक्रीज हो सकती है, ठीक है, तो लगबग 20% तक हम इल्ड को भी इंक्रीज कर सकत यानि इल्ड 20% तक बढ़ सकता है, और दूसरी चीज इसके द्वारा हमें अलग से दवा छिड़कने की भी कोई जरूरत नहीं है, क्यूंकि उसमें टैंक लगा हुआ होगा, जहां से आप फर्टिगेशन भी कर सकते हैं, फर्टिगेशन का मतलब होता है कि इर्टिगेशन क यूज कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता है कि जब कीट ब्याधियां या डिजीज बगारा लग जाता है, तो हमें पीछे जो नैप साइक स्प्रेयर होता है, या अधर टैंक वाले होते हैं, उनको पीट पर लाद कर चलाना पड़ता है, और पूरे खेत में फिर इसमें मिक्स होता रहेगा पानी में और वो हमारे फिल्ड के पास आ जाएगा, तो इससे क्या होगा, कि इसमें भी ये जो दवा छिड़कने के लिए लेवर का चार्ज आता है, वो भी हम बचत कर सकते हैं, अब दोस्तों इसकी कुछ डिस एडवांटेज है, यानि कुछ हा पानी होती है, वो इसको अपलाई करने में ही आती है, क्योंकि पाइप को खरीदना और ये स्प्रिंकलर बगारा सारा सिस्टम लाना बहुत ही महगा पड़ जाता कि सानों के लिए, लेकिन इस हानी को तो सरकार ने वैसे ही दूर कर दिया, जो इतने भारी मातरा में अनुद पारे के मारधम से वहां तक नहीं जा बाएगा, यह तो दूसरी हानी होगी, और तीसरी हानी यह आती है, जले फिरे में बालू आ रहा है, तो वह क्या होता है, क्यों पाइप में आकर जंघ कर राएगा, ओर कहीशा है यह जो नोजल नहीं गो fils, है कर नहीं दुड़ हानी है क्का लूर नोजल कहीं कहीं खराब हो सकता है तो उसको आप असानी चेंज कर सकते Kalau कुंग구onder यह आधी पूरा नोजल ही कर अजर्फ कर सकते है तो आसानी से मी निकल जाएगा और यह calm इतनी बात है और इसको सपोर्ट के लिए हम यह एक डंडी का यूज़ करेंगे ठीक है आप लकडी का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है खर्श वैसे तो यह लोहे की रॉड एक यूज़ किया जाता है ताकि आराम से यह ठीका रहें तो दोस्तो मुझे लगत है इससे बहुत खासा बहुत अच्छी खासी उम्मीद है कि प्रोडक्शन बहुत अच्छा होगा और सारे चीज़े सैंट्फिक वे में की गई है इसमें कोई वो नहीं है जो हमारा प्लांटिंग डिस्टेंस है रो टू रो डिस्टेंस है वो सब मेंटेन करके बनाया गया ह ठीक है और यहां पर आप देख सकते हैं छोटे छोटे क्यारियां भी बनी हुए ताकि अगर बारिस हो तो पानी आसानी से निकल सके यह ना हो कि इधर का उधर चला जाए ठीक है तो यह सारी चीज़े देखते हुए हमने इस फिल्ड को जुताई किया था और इस फिल्ड मे यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और हमारा इंस्टाग्राम पेज भी है आप वहां पर जाकर फालो कर सकते हैं जो कि एगरी हिंदुस्तान के नाम से ही है तो ठीक है फिर मिलेंगे कभी किसी नए वीडियो में किसी नए चीज क तो चलते हैं डौस में ठीक है धन्यवाद कर दो कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि कामरा स्टेंड रापना तो बहुत अच्छा वीडियो घृट अ कि अ कि अ कि इवाला थुड़ा इधर लग गला कि अ कि आगे ऐसे चाथ आओ रागी है हुँँग चाथ